Hello students, I am B L Chaudhary, team botany clc sikar। हाँ तो भाई सब कैसे हैं? अच्छे हैं, मस्त हैं? बिल्कुल लेक्चर्स को देखकर बिल्कुल वर्ड टू वर्ड आप अपने नोट्स में नोट कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं और बिल्कुल आप एनसीईआरटी से लाइन टू लाइन पढ़ रहे हैं और आप काफ़ी सिलेबस कवर कर चुके हैं और आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल को भी अच्छा कर चुके हैं ताकि आप अपने पेरेंट्स के सपने को पूरा कर पाएँ, हमारी आशाओं पर आप खरे उतर पाएँ और फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी लाइफ को सेटल कर पाएँ। तो आपका जो गोल है या जो आपका मेडिकोज बनने का जो सपना है वो 100% इसी साल पूरा होगा और आप नीट 2021 यानी 2021 में आप एक बेस्ट रैंक के साथ सेलेक्ट होंगे। और क्योंकि पेरेंट्स के सपने या पेरेंट्स का आशीर्वाद और आप समझ सकते हैं कि हमारा प्यार आपके साथ है। और ध्यान दीजिए बेटा, और बिल्कुल आपकी मेहनत जीतेगी और मेहनत ज़रूर जीतेगी क्योंकि सीएलसी भी आपके साथ है। हाँ तो बेटा ध्यान दीजिए, आज के लेक्चर में अपन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और स्कोरिंग यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं जो आप अच्छे से जानते हैं, that is ecology. तो आज अपन ecology स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप समझ सकते हैं बेटा कि नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये टॉपिक बहुत ही स्कोरिंग है। कम से कम मैं आपको बात बताऊं कि इस टॉपिक से पर ईयर नीट एग्जाम में कम से कम 10 क्वेश्चन। अब आप ध्यान दीजिएगा कि 90 में से 10 क्वेश्चन, it mean आपका 13-14% पोर्शन को ये कवर करता है, तो बहुत ही स्कोरिंग हुआ ना। और 100% बेटा ये ध्यान दीजिएगा आप कि इस टॉपिक से अगर आप नीट 2013 से लेकर आप 2020 तक वेरियस ईयर के जो पेपर्स का सॉल्यूशन आप देखेंगे या करेंगे, और इसका सॉल्यूशन हमारे सीएलसी यूट्यूब पे भी ecology फ़र्स्ट और सेकंड के नाम से बिल्कुल उपलब्ध है। तो अगर आप बहुत अच्छे से उसका सॉल्यूशन देखेंगे तो आप 100% पाएंगे कि पूरा क्वेश्चंस कहाँ से आ रहा है, एनसीईआरटी से आ रहा है। और ये टॉपिक बहुत लॉजिकल है और कंसेप्चुअल है और वहाँ बिल्कुल ट्रिक और कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन ही आ रहा है। यस बेटा, तो आपको उसी वे में तैयार आपको करना है। तो आइए अपन देखते हैं पहले इसकी जो जनरल टर्म्स होती है और उसके बाद अपने इस टॉपिक को अपन आगे बढ़ाते हैं। और आप समझ सकते हो कि एनसीईआरटी ट्वेल्थ में जो आपके चार चैप्टर हैं, चैप्टर 13 ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, जीव और समष्टि, चैप्टर 14 इकोसिस्टम पारितंत्र, और chapter 15 biodiversity and its conservation, and 16 final chapter आपका एनवायरमेंटल इश्यूज, पर्यावरणीय मुद्दे, पॉल्यूशन और ये। तो आप समझ रहे हैं कि इ-, इन चार चैप्टर इस यूनिट के अंदर आपके आते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखिए बेटा, अपन बात करते हैं बेटा सबसे पहले ecology, पारिस्थितिकी। तो देखिएगा कि जो टर्म ecology है इसकी उत्पत्ति दो ग्रीक वर्ड से हुई है। अपने यहां कहें बेटा कि टर्म ecology तो आप देखिएगा कि इसकी उत्पत्ति दो ग्रीक वर्डों से हुई है। तो ध्यान दीजिएगा, मैं वो लिखूं। एक ग्रीक वर्ड जो आपका है वो है आइकोस। यस बेटा, आइकोस है। और दूसरे के अपन बात करें तो वो आपका है लोगोस। यस बेटा, ये अपन कहें कि लोगोस। क्लियर? अब देखिएगा, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है एग्जाम में, आइकोस का अर्थ क्या है? यस बेटा, तो देखिएगा कि आइकोस का मीन क्या होता है। तो आइकोस का मीन आपका होता है बेटा हैबिटेट, आवास, हैबिटेट या हाउस, वो एक ही बात हो गई, आवास। और अगर अपन बात करें कि जो अर्थ के ऊपर सजीव हैं उनका अगर और अलग अगर अपन देखें तो लाइफ फॉर्म कहाँ है, एक ही प्लेनेट पे है, एक ही ग्रह पे है, और वो आप समझ सकते हैं क्या है, जो आवास है वो क्या है बेटा, अर्थ, पृथ्वी ग्रह। यस। और लोगोस, लोगोस का मीन क्या होता है बेटा, टू स्टडी, यानी अध्ययन करना। सीधी सी बात है। तो ecology में क्या होता है बेटा, जीवों के आवास का अध्ययन। आप ये तो ऐसे समझ सकते हो, आप डाइवर्सिटी पढ़ चुके हो बेटा, जो वेरियस लाइफ फॉर्म्स है पृथ्वी पर, जो जीवन के विभिन्न प्रारूप हैं और जीवन प्रारूपों में अत्यधिक विविधता है, तो वहाँ आपने जहाँ से जीवन की उत्पत्ति से लेकर विभिन्न प्रकार के आपने जीवन प्रारूप देखे, तो आप समझ सकते हो कि कईयों का आपने आवास देखा प्राथमिक रूप से जलीय। अब जलीय में भी दो टाइप के आवास, लवण जलीय साल्टी वाटर, सी वाटर, या फिर फ्रेश वाटर स्वच्छ जलीय। और उसके पश्चात आपने देखा टेरेस्ट्रियल स्थलीय। अब स्थलीय में भी नम भूमि है, वेटलैंड है, या आप समझ सकते हैं प्लेन एरिया समतल मैदान है, या माउंटेन है, या आप समझ सकते हैं, या फॉरेस्ट है। क्लियर? तो वहां भी आपके तरह तरह के हैं, डेजर्ट हैं, मरुस्थल हैं। क्लियर? तो सजीवों के आवासों का अध्ययन ही क्या होगा, ecology होगा। लेकिन पहले अपन कुछ बातों का अपन अध्ययन करते हैं बेटा। यहाँ पर देखो, फिर अपन यहाँ बात करते हैं बेटा कि जो टर्म ecology है, टर्म ecology, तो ये शब्द सबसे पहले किसने दिया था? तो अपन क्या लिखते हैं बेटा, term ecology was coined and described भाई सबसे पहले ये शब्द और इसका विवरण, described by Ernst Haeckel, Ernst Haeckel, ये लो, समझ गए बेटा। तो इस ecology पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया और उसका विवरण भी दिया, तो किसने किया? अर्नेस्ट हैकल, इसने दिया। लेकिन इसको, इसका जो ठीक उपयोग पहली बार किसने किया था? रिटर ने। हालाँकि टर्म ecology को सबसे पहले अर्नेस्ट हैकल ने दिया था, इसकी थोड़ी व्याख्या या इसको डिस्क्राइब भी किसने कहा था? हैकल ने किया था। लेकिन ऑथेंटिक यूज किसने बनाया था, हम आप समझ सकते हैं, अ, उसने, रिटर ने। तो ध्यान दीजिए, अपन कहें बेटा कि इट्स, आप समझ सकते हैं बेटा, ये लो, इट्स फर्स्ट ऑथेंटिक यूज, यानी ठीक तरह से प्रयोग, authentic use was made by Ritter. Yes बेटा, तो आप समझ सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आप समझ सकते हैं कि father of ecology, father of ecology यानी बेटा पारिस्थितिकी के पितामह। तो पारिस्थितिकी के पितामह कौन है बेटा? रिटर है। समझ गए? पारिस्थितिकी के पितामह कौन है बेटा? रिटर। समझ गए? और फिर अपन कहें बेटा कि फादर ऑफ इंडियन ecology यानी बेटा भारतीय पारिस्थितिकी के जो पितामह है वो कौन है बताओ? रामदेव मिश्र। यानी अपन संक्षिप्त में लिखें तो आर मिश्रा। यस बेटा। और बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आप सुनना कि father of Indian ecology professor Ramdev Mishra है, यानी आर मिश्रा। यस बेटा। और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपन बात करें कि ecology, ecology की प्रत्येक टर्म या जो भी लेवल होता है, स्तर होता है, ecology की प्रत्येक टर्म का पादपों के अध्ययन के लिए, यह ecology की प्रत्येक टर्म को पादपों के अध्ययन के लिए सर्वप्रथम वार्मिंग साइंटिस्ट वार्मिंग ने प्रयुक्त किया। यस बेटा, किसने प्रयुक्त किया बताओ? वार्मिंग ने। बात को समझ रहे हैं, इसलिए अपन कहते हैं कि फादर ऑफ प्लांट ecology है ना, प्लांट के रेफरेंस में तो अपन कहें कि भी फादर ऑफ प्लांट ecology अपन कह देते हैं। ये फादर ऑफ प्लांट ecology कौन होंगे बेटा? वार्मिंग। क्लियर? तो ये कुछ टर्मिनोलॉजी है भाई। फर्स्ट ऑफ ऑल पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम या पारिस्थितिक शब्द किसने दिया सबसे पहले? तो the term ecology was coined and described by Ernest, Ernst Haeckel. लेकिन इसको ठीक तरह से किसने यूज किया, यानी its first authentic use was made by Ritter. तो फादर ऑफ ecology किसको अपन कंसिडर करते हैं, पारिस्थितिकी के पितामह किसको अपन मानते हैं? रिटर को। यस बेटा। और फादर ऑफ इंडियन ecology कौन है? प्रोफेसर रामदेव मिश्रा। तो आप समझ सकते हैं कि प्रोफेसर रामदेव मिश्रा यानी आर मिश्रा। और आप जानते हैं कि ecology की जो आगे, अ, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में आपके जो हायरार्की में जो आपके अलग-अलग पद आएँगे, उन सब पदों को पादपों के अध्ययन के लिए सर्वप्रथम किसने प्रयुक्त किया, एम्प्लॉयड किया, तो वार्मिंग है। तो आप कहते हैं कि फादर ऑफ प्लांट ecology कौन है? वार्मिंग, ये अपन कह देते हैं। यस बेटा, अब आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि देखिएगा ये ecology जो होती है इसकी डेफिनेशन क्या है बेटा। यस बेटा, यानी सीधी सी बात अगर अपन करें कि भाई ecology की जो परिभाषा है वो क्या है, है ना बेटा। तो देखो अपन सीधी सी बात कहते हैं कि इसकी परिभाषा क्या होगी, जो डेफिनेशन है वो क्या है बेटा। तो आप क्या कहोगे कि ecology में, ecology यानी बेटा पारिस्थितिकी में सजीव व पर्यावरण, जो ऑर्गेनिज्म और एनवायरनमेंट है। यस बेटा, तो ecology पारिस्थितिकी में सजीव व पर्यावरण के परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यस, सजीव और पर्यावरण के मध्य, सजीव और पर्यावरण के मध्य के परस्पर, सॉरी गलत हो, परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है।
यस बेटा, तो देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट, यानी ecology जहां जीव तथा पर्यावरण या जीव तथा उसके पर्यावरण के मध्य पाए जाने वाले परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यस बेटा, और ये अपन कहें कि जीव तथा पर्यावरण के मध्य उपस्थित परस्पर संबंधों के अध्ययन को ecology कहते हैं। जीव तथा पर्यावरण के मध्य उपस्थित परस्पर संबंधों के अध्ययन को आप क्या कहते हो? ecology. तो यहां इस वे में भी आप लिख सकते हो कि देखिएगा ऑर्गेनिज्म और एनवायरमेंट, ये लो जीव और पर्यावरण के मध्य पाए जाने वाले परस्पर संबंधों के अध्ययन को आप ecology कहते हो। मैं बार बार बोल रहा हूं। तो ये लो ऑर्गेनिज्म और एनवायरमेंट, परस्पर आपने अध्ययन बता दिया। बोलो बोलो यस। और आप अच्छे से समझ सकते हैं कि देखो जीव और पर्यावरण एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। भाई जीव जिस आवास में रहता है उस आवास के मान लो या पर्यावरण के दो घटक हैं, जैव भी हैं और अजैव भी। अब जीव जिस आवास में रहता है वहां उपस्थित अन्य जीवों से भी वो प्रभावित होता है, यानी अन्य जीवों के साथ भी वो इंटरेक्शन करता है, इंटररिलेशंस रखता है। तो अंतक्रियाएं और अंतर संबंधों का अध्ययन, यस बेटा। और साथ में वहां पर जो सराउंडिंग जो एबायोटिक फैक्टर्स हैं, टेम्परेचर है, वाटर है, आप समझ सकते हैं लाइट है, सॉइल है, इन सब के साथ भी वो क्या करता है, इंटरेक्शन करता है। तो आप कहते हो बेटा कि जीव तथा पर्यावरण के मध्य परस्पर संबंधों को ही आप क्या कहते हैं, ecology. तो ऑर्गेनिज्म और एनवायरमेंट। आप समझ सकते हैं बेटा कि जीव जिस आवास में रहता है ऑर्गेनिज्म, वो वहां अन्य प्रकार के जो ये अन्य जो सजीव हैं, अन्य ऑर्गेनिज्म के साथ भी, यस। और साथ में आप जानते हो कि जो एबायोटिक फैक्टर हैं, भौतिक पर्यावरण है, तो एनवायरमेंट, एनवायरमेंट, यस बेटा। और आप समझ सकते हैं कि एनवायरमेंट में जैसे स्थल मंडल है तो लिथोस्फीयर है, यस, अगर जल मंडल है तो हाइड्रोस्फीयर है, और आप जानते हैं कि वायुमंडल है तो एटमॉस्फेयर है। ऐसे बोलो यस बेटा। और मैं आपको ये बातें भी करता हूं कि देखिएगा कि जीव तथा पर्यावरण हमेशा अन्योन्याश्रित है ना, आप समझ सकते हैं कि उनमें इंटरेक्शन है और परस्पर संबंधित और परस्पर अभिक्रियाशील है, परस्पर अभिक्रियाशील है। यस, तो देखिएगा कि यहां तो अपन यही कह देते हैं ना कि जीव और पर्यावरण, और वैसे भी देख लीजिएगा बेटा कि आगे जाकर अपन ये बात करेंगे कि एनवायरमेंट, एनवायरमेंट जो पर्यावरण है, पर्यावरण है, उसके दो फैक्टर आप पढ़ोगे आगे जाकर। एक तो उसमें बायोटिक कंपोनेंट पढ़ोगे, बायोटिक कंपोनेंट, यस बेटा, जो जैविक घटक पढ़ोगे। तो बायोटिक कंपोनेंट में तो मान लो किसी आवास में ये सजीव है, यस, अब ये सजीव है तो वहाँ आवास में ऐसा तो है नहीं कि वो एक ही सजीव है, ये सजीव है और मान लो कि ये <clears throat> मतलब प्रोड्यूसर है या फिर मान लो कि ये कंज्यूमर है, हिरण है, तो ऐसा तो है नहीं कि वहाँ अन्य सजीव नहीं है। हो सकता है कि दूसरा सजीव जो लॉयन है या टाइगर है जो इसका प्रीडेटर हो सकता है, यस, कोई प्लांट प्रोड्यूसर हो सकता है जो इसको भोजन प्रोवाइड करता है। बात को समझे? तो ये कोई भी एक ऑर्गेनिज्म होता है जिस आवास में रहता है, अदर जो बायोटिक कंपोनेंट होते हैं, जैविक घटक होते हैं, और वो जैविक घटक अपन आगे जाकर पढ़ेंगे कि वो आप जानते हैं कि प्रीडेटर रूप में भी हो सकते हैं, अन्य परभक्षी भी हो सकते हैं, उसके पैरासाइट भी हो सकते हैं, यस बेटा, कंपिटिटर भी हो सकते हैं, कंपिटिटर्स भी हो सकते हैं, स्पर्धी भी हो सकते हैं, या कमेंसल ऐसा भी हो सकता है, है ना, तो वो भी उसको इफेक्ट करेंगे। और साथ में आप जानते हो कि यहाँ पर जो उसके एबायोटिक फैक्टर हैं, एबायोटिक कंपोनेंट या एबायोटिक फैक्टर, तो वो आप जानते हो कि जो क्लाइमेटिक फैक्टर या क्लाइमेटिक यानी जलवायु कारक है या फिर एडेफिक फैक्टर है, या स्पेशली आप जो की एबायोटिक यानी मुख्य अजैविक जो घटक हैं, वातावरणीय कारक हैं, एनवायरमेंटल जो कारक हैं, तापमान है, जल है, आप जानते हैं बेटा कि लाइट प्रकाश है, या मृदा मृदीय कारक हैं, वो भी उसको इफेक्ट करेंगे, करेंगे नहीं करेंगे? तो अपन आप समझते हो कि ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म भी और ऑर्गेनिज्म टू एनवायरनमेंट भी, और इस एनवायरनमेंट भी दोनों ही हैं, और भाई अदर ऑर्गेनिज्म भी है और एबायोटिक भी है। यस, तो अपन एक बहुत सिंपल परिभाषा या अपन विस्तृत परिभाषा दें कि ecology में क्या होता है। ecology में क्या होता है? ecology में एक आप एरिया लो किसी क्षेत्र में, अब एक एरिया है तो उसमें कई प्रकार के सजीव हैं, तो अपन क्या कहते हैं कि ecology में किसी क्षेत्र में मिलने वाले सभी सजीव, सभी सजीव के मध्य होने वाली इंटर रिलेशंस, अंतर संबंधों, अन्योन्य क्रियाओं, तो एक क्षेत्र विशेष में जितने भी सजीव हैं उनके मध्य आपसी अन्योन्य क्रियाएं, जो इंटरेक्शंस हैं, यस बेटा, जो इंटर रिलेशंस हैं, तथा इन जीवों एवं इनके अजैविक वातावरणीय कारकों, ब्रैकेट में अपन कहें तापमान है, प्रकाश है, जल है, मृदा है, के मध्य होने वाली जो इंटरेक्शंस हैं, अंतक्रियाएं हैं, उन सब का अध्ययन किसमें किया जाता है? ecology में किया जाता है। भाई अपन तो देखो घर में हैं, फिर भी आप जानते हो कि अपन तो घर में हैं तो अपन तो बचाव कर लेते हैं, मनुष्य हैं, ठीक है। फिर भी देखो अपन घर में हैं, सर्दी में अपन को ठंड लगती है तो टेम्परेचर अपने इफेक्ट है, गर्मी में ज़्यादा गर्मी लगती है तो आप समझ, मतलब समर सीजन में जब हॉटनेस बढ़ती है तो आप समझ सकते हो कि अपन को जो पर्यावरण के अजैविक कारक हैं वो अपन को प्रभावित कर रहे हैं, ठीक है। और अपन उनके प्रति जो भी अन्योन्य क्रिया दर्शाते हैं, एक तो ये हो गया। लेकिन जैसे कुछ शाकाहारी जीव होते हैं, जैसे हिरण, एक अकेला हिरण बेटा जंगल में है, अब जंगल में है तो एक पर्टिकुलर क्षेत्र में हिरण है, अब वहां अन्य कई जीव भी हैं, उस हिरण के लिए परभक्षी भी कोई है, शेर हो सकता है, टाइगर हो सकता है, उसके लिए कोई पैरासाइट भी हो सकता है उसके बॉडी पे, कोई पैथोजन रोगकारी भी हो सकता है, बात को सुन, कोई उसका कंपटीटर भी हो सकता है कि वो शाकाहारी है तो जो भोजन वो खाए वही वो खाए तो उसका कंपटीटर हो जाएगा, बात को समझे। तो उन सजीवों सजीवों में आपस में इंटरेक्शन होगी, है ना। तो किस ecology क्या है कि किसी एक क्षेत्र विशेष में मिलने वाले सभी सजीवों की आपसी इंटरेक्शन, उन जीवों एवं उन जीवों की उनके भौतिक पर्यावरण जो उनके सराउंडिंग एनवायरनमेंट है उसके साथ जो इंटरेक्शंस होगी उसको आप क्या कहोगे? ecology. फिर कहेंगे वही बात बार बार कि जीव और पर्यावरण एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, जीव और पर्यावरण परस्पर अन्योन्य क्रियाशील हैं, बात को समझे, अंतर संबंधित हैं और परस्पर अभिक्रियाशील हैं, बात को समझे। और उसी को आप क्या कहते हैं? ecology. और सिंपल कहें तो जीव और पर्यावरण के मध्य अपन इतना सा कहें कि जीव तथा उसके पर्यावरण के मध्य परस्पर संबंधों को ही अपन क्या कहते हैं? ecology कहते हैं। ये हुआ बेटा, क्लियर है। अब देखिएगा कि अपन बात करते हैं कि ब्रांचेज ऑफ ecology, यानी ecology की दो शाखाएं बनाई गई है, वो संगठन के स्तर के आधार पर बनाई गई है। तो पहले अपन उन ब्रांचेज की बात करते हैं एंड then अपन बात करेंगे कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। तो एक बार संगठन के पूरे स्तरों की बात करेंगे अपन, और उसके पश्चात अपन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग ecology को अपन आगे स्टार्ट करेंगे। यस बेटा, तो ध्यान दीजिएगा। हाँ, तो अब आप ध्यान दीजिएगा बेटा, ब्रांचेज ऑफ ecology यानी पारिस्थितिकी की शाखाएं। और ये पारिस्थितिकी शाखाएं किसके आधार पर बनाई गई बेटा? संगठन के स्तर के आधार पर।
अभी अपन बेटा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, संगठन के स्तर, जस्ट इसके पश्चात अपन अध्ययन करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा ब्रांचेज ऑफ ecology यानी ecology की शाखाएं संगठन के स्तर के आधार पर। तो बेटा देखिएगा कि, और आप अच्छे से जानते हो बेटा कि जो भी अपने टर्मिनोलॉजी अभी बोली, ये जैसे जीव होता है, जीव और उसके आवासों का, या जीव और पर्यावरण के परस्पर संबंधों का अध्ययन। तो भाई आवास जो होता है उसके दो घटक होते हैं, अजैव घटक होते हैं, जैव होते हैं। तो अपन पर्टिकुलर आगे अपन एक एक घटक को भी पढ़ेंगे, अभी तो यहाँ पर डेफिनेशंस दी हैं, तो ये पूरी तरह से आपकी क्लियर होगी। यस बेटा, तो देखिएगा कि जो फर्स्ट ब्रांच है इसको अपन क्या बोलते हैं, आर्ट ecology. आर्ट ecology बोले तो अपन क्या बोलते हैं, स्व पारिस्थितिकी। यस बेटा, आर्ट ecology. यस, तो जो संगठन के स्तर है उसके बेसिस पे दो ब्रांच बन गई है, आर्ट ecology, स्वपारिस्थितिकी। यस बेटा, और स्वपारिस्थितिकी किसे कहते हैं अपन, है ना बेटा? आप कहते हो कि इसके अंतर्गत अपन यहां बोलेंगे कि इसके अंतर्गत किसी एक जाति, एक जाति यानी स्पीसीज या अपन कहें पॉपुलेशन, क्योंकि एक पॉपुलेशन में एक ही प्रकार के सदस्य होते हैं, है ना। जैसे नर मादा जनन करके संतति पैदा करे तो एक ही प्रकार के सजीवों का जो समूह बने वो अपन आगे पढ़ेंगे पॉपुलेशन। तो इसके अंतर्गत किसी एक जाति, स्पीसीज या पॉपुलेशन या जाति विशेष, किसी विशेष जाति, जाति विशेष, जाति विशेष के किसी एक सदस्य यानी उस जाति के कोई एक इंडिविजुअल है ना बेटा, इंडिविजुअल यानी व्यष्टि। जैसे मानव जाति में अपन एक इंडिविजुअल हो गई, या तो नर एक इंडिविजुअल है और मादा अपने आप एक इंडिविजुअल है। तो किसी एक सदस्य यानी इंडिविजुअल का उसके पर्यावरण के साथ, जिस आवास में रहता है उसके पर्यावरण के साथ परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यस बेटा, और देखिएगा कि यहां पर किसी एक पर्टिकुलर स्पीसीज, एक विशेष जाति या जाति के एक विशेष सदस्य, किसी एक इंडिविजुअल जिस आवास में वो रहता है उसके पर्यावरण के साथ उसके अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। तो एक होती है बेटा ऑट ecology या स्वपारिस्थितिकी। इसे अपन स्पीसीज ecology भी कह सकते हैं, पॉपुलेशन ecology या स्पीसीज ecology भी कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि यहां पर देखिएगा आप, यहां पर जो अध्ययन की इकाई है अध्ययन की इकाई है ना, यूनिट ऑफ स्टडी, यानी अध्ययन की इकाई यहाँ पर क्या है बेटा, या तो कोई पर्टिकुलर एक स्पीसीज है या फिर इंडिविजुअल, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। यस बेटा, तो आप अच्छे से जानते हो कि यहाँ अध्ययन की इकाई एक जाति है या फिर कोई एक इंडिविजुअल, इसे आप इस, इसलिए आप इसे स्पीसीज ecology कहते हैं, जाति पारिस्थितिकी। यस, तो देखो अपन बात करेंगे कि जब अपन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे, इकोलॉजिकल हायरार्की पढ़ेंगे, तो ecology की जो सबसे बेसिक यूनिट आएगी वो क्या आएगी, जीव, ऑर्गेनिज्म। अब वो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म, और अगर वो जनन करके, नर मादा जनन करके अपनी संख्या बढ़ा लेते हैं तो वो क्या होगी, स्पीसीज। तो अध्ययन की इकाई कोई पर्टिकुलर स्पीसीज या इंडिविजुअल होगा। यस, लेकिन ऐसा तो होता नहीं, किसी अगर अपने एक क्षेत्र में जाए तो कोई एक जाति तो है नहीं, विभिन्न जातियां हैं, पादप भी हो सकता है, जंतु में शाकाहारी मांसाहारी कई हो सकते हैं। इसलिए देखिएगा कि फिर दूसरी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे जो दूसरी ब्रांच बनी तो वो बेटा क्या बनी, सिन ecology. सिन मतलब बहुत है ना, तो सिन ecology. तो बेटा सिन ecology को अपन क्या बोलते हैं, सम पारिस्थितिकी, ये लो जी सिन ecology. अब अपन क्या कहेंगे बेटा कि इसके अंतर्गत, यस बेटा, इसके अंतर्गत किसी क्षेत्र विशेष में उपस्थित विभिन्न जातियों, विभिन्न जातियों के समूहों का उनके पर्यावरण के साथ परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, है ना बेटा। यानी एक पर्टिकुलर एरिया है और एक पर्टिकुलर एरिया में जितने भी टाइप की स्पीसीज है, प्लांट है, एनिमल है या माइक्रोब जो भी है, उनकी आपस की इंटरेक्शन और उनके पर्यावरण के साथ जो परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है तो वो आपकी क्या होती है बेटा, सिन ecology. उनके पर्यावरण संबंधों का अध्ययन और आपकी क्या होती है, सिन ecology. इसलिए आप जानते हो कि यहाँ अध्ययन की इकाई क्या होती है, कम्युनिटी या इकोसिस्टम। तो आप समझ सकते हैं, देखो सिन ecology को आप कम्युनिटी ecology भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, कम्युनिटी ecology. इसे आप कम्युनिटी ecology भी कहते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि पर्टिकुलर एरिया में सभी जितनी भी प्रकार की जातियां उन सब का पर्यावरण के साथ परस्पर संबंधों का अध्ययन। यस बेटा, तो यहां अध्ययन की इकाई, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है, यहां अध्ययन की इकाई बायोटिक कम्युनिटी है, बायोटिक कम्युनिटी है, जैविक समुदाय है। बात को समझ गए आप अच्छे से? बोलो बेटा, और आगे और अच्छे से आप समझ जाएँगे। यस बेटा, अब अपन देखिएगा कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात अपना यहाँ पर आपके साथ करेंगे। यस बेटा, क्योंकि यहाँ डिफरेंट स्पीसीज का स्टडी होता है। अब देखिएगा बेटा, अब अपना जो टॉपिक आपके सामने स्टार्ट होगा वो आपका होगा देखना लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी संगठन के स्तर। तो देखो बेटा कि ये जो पूरा सजीव जगत है या जीवन की उत्पत्ति नहीं हुई थी उससे पहले भी अगर अपन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़े, संगठन के स्तर पढ़े, तो तीन आपकी हायरार्की आती है। फिजिकल हायरार्की, भौतिक पदानुक्रम, उसके बाद बायोलॉजिकल हायरार्की, जैविक पदानुक्रम जो तुम सेल टिश्यू पढ़ते हो, उसके बाद आप समझ सकते हो इकोलॉजिकल हायरार्की। तो इन सबको अपन किसमें लेते हैं बेटा? संगठन के स्तर, संगठन के स्तर। यस बेटा, और उन संगठन के स्तर में अपन को यहां पर उनका नाम, उसके बाद अपन को इकोलॉजिकल हायरार्की यानी पारिस्थितिक पदानुक्रम देखना होगा कि अपन ecology के अंदर जो अलग-अलग टर्म या अलग-अलग लेवल यूज करेंगे और उसके पश, उनके अकॉर्डिंग अब इस चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे तो वो क्या होते हैं। यस बेटा, तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्लियर। तो देखिएगा कि मैं बहुत अच्छे से आपके सामने लिख देता हूं। क्लियर बेटा, तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखिएगा। देखिए बेटा, और उसी के अकॉर्डिंग ये चैप्टर आगे बढ़ेगा। देखिए बेटा कि एक टाइम था कि पृथ्वी पर जीवन नहीं था, तो आपने इवोल्यूशन टॉपिक में पहले जीवन की उत्पत्ति पढ़ी। जीवन की उत्पत्ति के कई सिद्धांत दिए गए, लेकिन जो पुरानी अवधारणा थी वो फेल हो गई, और जो आधुनिक अवधारणा थी ए आई ओपेरिन और हेल्डेन की, वो सबसे मान्य थी, जो केमिकल हाइपोथेसिस थी। यस बेटा, तो आप समझ सकते हो कि जीवन भी बना सबसे पहले एक सेल के फॉर्म में, क्योंकि कोशिका वो है जो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकती है, तो वहाँ तक जीवन आया। तो वो भी आप जानते हो कि सरलतम से जटिलतम बात हुई। तो जैसे अपन बात करते हैं बेटा कि जो भी पहले इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की बात कर लेते हैं, उसके पश्चात आप जानते हो कि परमाणु, एटम, फिर मॉलिक्यूल, यस बेटा। और वहाँ पर आपने जो मिलर ने जो सत्यापित किया था कि जैसे परमाणु, फिर आप जानते हो कि बहुत हाई टेम्परेचर था उस समय, सोलर नेबुलर बहुत हाई टेम्परेचर था, हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा रिएक्टिव था, तो कंप्लीट ऑक्सीजन से रिएक्ट कर लिया और पहली बार एच टू ओ बना, लेकिन वो वेपर फॉर्म में था। यस बेटा। और फिर बच हाइड्रोजन बचे, हाइड्रोजन और उसको दूसरे ऋण विद्युती, यानी आप समझ सकते हैं कि नाइट्रोजन से रिएक्ट हो गया तो अमोनिया, और ऐसे करते ही मिथेन, फिर जो हाइड्रोजन है, अमोनिया है, मिथेन है, तो सरलतम एमिनो एसिड्स, और ऐसे होते होते आप जानते हैं कि वो मैक्रोमोलिक्यूल की ओर यानी बायोमोलिक्यूल की ओर बढ़ गए, यानी जीवन को बनाने वाले जो तत्व या मैक्रोमोलिक्यूल वर्ध अणु होते हैं, मैक्रोमोलिक्यूल वर्ध अणु। जैसे आप बायोमोलिक्यूल टॉपिक में पढ़ते हो, जीवद्रव्य का जो अंश होता है, तो बायोमोलिक्यूल या मैक्रोमोलिक्यूल जैव अणु क्या होते हैं। यस बेटा। तो आप समझ सकते हैं कि देखिएगा कि वो जीवन ऐसे आप समझ सकते हैं कि जीवन की ओर आ रहा था, लेकिन ये मैक्रोमोलिक्यूल बन गया, मैक्रोमोलिक्यूल, ये अपन कहें वरद अणु या बायोमोलिक्यूल, जो जीवद्रव्य को बनाने वाले हैं, जीवन को बनाने वाले हैं, लेकिन अभी तक जीवन नहीं आया। क्यों? क्योंकि स्वतंत्र स्थिति के रूप में कम से कम एक मेम्ब्रेन, उसके अंदर साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य और जेनेटिक मटेरियल, आनुवांशिक पदार्थ, और आनुवांशिक पदार्थ में डीएनए, आरएनए और राइबोसोम यानी एंजाइम मशीनरी जब तक नहीं आई थी, जब तक जीवन नहीं आया था। मैक्रोमोलिक्यूल के पैकेज राइबोसोम भी और मैक्रोमोलिक्यूल के जो कॉन्स्टिट्यूट हैं पैकेज हो, तो राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स आप समझ सकते हैं कि आरएनपी पार्टिकल्स आप समझ सकते हैं, वायरस भी है, लेकिन वायरस अपना स्वतंत्र अस्तित्व प्रदर्शित नहीं कर सकते। तो फिर बायोमोलिक्यूल, मैक्रोमोलिक्यूल से धीरे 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 आप समझ सकते हैं कि सब सेलुलर कंपोनेंट, जो उपकोशिकीय अवयव है, सब सेलुलर कंपोनेंट, मैं थोड़ा पास लिखें, वे देखिएगा कि सब सेलुलर कंपोनेंट, यस बेटा, उपकोशिकीय अवयव, यस बेटा। और ऐसे होते होते आप समझ सकते हो कि जब एक कंप्लीट स्ट्रक्चर ऑफ सेल यानी एक पूर्ण रचना वाली सेल आ गई, कोशिका आ गई, तो आप जानते हो उसी के साथ क्या आ गया, जीवन आ गया, जीवन का पूर्ण अस्तित्व आ गया। क्योंकि आप, मैं यहाँ पर थोड़ा बता देता हूँ कि सेल का मीन होता है कि कम से कम उसमें एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन अनिवार्य रूप से होनी चाहिए जो पूरे कंटेंट को कवर करे। फिर आप जानते हो कि साइटोप्लाज्म होना चाहिए, साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य जो उपापचय क्रियाओं का स्थल है, ये पीएम है, फिर कोशिका द्रव्य। और अंदर आप जानते हैं कि चाहे वो प्रोकैरियोट भी है तो उसमें जेनेटिक मटेरियल चाहे किसी भी रूप में हो डीएनए, आप जानते हो शुरू में वर्ताकार रूप में था, द्विसूत्री वर्ताकार, आरएनए, राइबोसोम, तो उसमें एंजाइम मशीनरी और उपापचय, तो जीवन आया था। तो जब तक एक पूर्ण संरचना की सेल नहीं आई थी तब तक जीवन नहीं आया था। तो फिर आप जानते हो कि क्या आ गया, सेल। तो देखिएगा कि ये, ये जो आप जानते हो कि परमाणु, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन से परमाणु, अणु, यौगिक, फिर वर्ध अणु, फिर सब सेलुलर कंपोनेंट तक, ये जो आपकी हायरार्की है, ये जो संगठन के स्तर हैं, ये तो आपकी होती है बेटा फिजिकल हायरार्की, भौतिक पदानुक्रम, फिजिकल हायरार्की, फिजिकल हायरार्की आपकी होती है भौतिक पदानुक्रम। अब देखो जीवन आ गया सेल के रूप में, कोई एक इंडिविजुअल एक, एक कोशिका के रूप में रह सकता है, लेकिन जीवन की जटिलता पहले अपन बता देते हैं कि जैसे सेल से सेल ऑर्गेनाइज्ड हुई तो क्या हो गया, टिश्यू, यस, और टिश्यू से आप जानते हैं कि ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम। तो देखिएगा कि ये जो जीवन की जटिलता बढ़ी, ये जीवन की जटिलता, तो इसको अपन क्या बोल देते हैं, बायोलॉजिकल हायरार्की, बायोलॉजिकल हायरार्की यानी जैविक पदानुक्रम बोल दिया, जैविक पदानुक्रम, बायोलॉजिकल हायरार्की हो गई। लेकिन वो तो देखो जीवन एक कोश के रूप में भी हो सकता है, जैसे एक कोश के सजीव एक कोशिका से मिलकर बना होता है और बहुकोश की अनेक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो ये तो जीवन की जटिलता है, इसको आप जैविक पदानुक्रम बायोलॉजिकल हायरार्की बोल देते हैं, वरना यहां से भी अपन इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म स्टार्ट कर सकते हैं, एक व्यष्टि, क्योंकि जीव एक कोश की भी हो सकता है, वो भी अपना स्वतंत्र अस्तित्व रखने में सक्षम होता है और जीवन के सारे आवश्यक कार्य करने में सक्षम होता है। खैर, लेकिन अपन ऐसे ले लें। अब आप जानते हैं कि इसके बाद आपकी क्या स्टार्ट हो जाएगी, जो इकोलॉजिकल हायरार्की। तो देखिए कि इकोलॉजिकल हायरार्की, तो इकोलॉजी की जो सबसे बेसिक यूनिट होती है, सबसे आधारभूत इकाई होती है, वो आपकी होती है इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म जो आप समझ सकते हैं कि व्यष्टि, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म जो इकोलॉजी की सबसे बेसिक यूनिट होती है, आधारभूत इकाई होती है आपकी, बात को समझ रहे हैं। और वो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म अगर एक सेल से बना तो एक कोशिकीय हो सकता है और अनेक से मिलकर तो बहुकोशिकीय हो सकता है, यानी ये जीवन की जटिलता है बस, तो वो तो वही बात है। अब इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म आपका हो गया, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। अब आप जानते हो कि जब नर और मादा मिलकर वो रिप्रोड्यूस करते हैं, इंटरब्रीडिंग करते हैं, और एक ही प्रकार के सदस्य जो लगभग उनके समान होते हैं और आप समझ सकते हो कि संतति पैदा करते हैं, जो समान संसाधनों के लिए आप जानते हो कि स्पर्धा करते हैं, तो इंडिविजुअल से आपका क्या बन जाएगा, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन बोले तो समष्टि, पॉपुलेशन बोले तो समष्टि। यस बेटा, अब समष्टि होगी। अब एक क्षेत्र में तरह तरह की पॉपुलेशन, तो तरह तरह की पॉपुलेशन मिलकर क्या बनाएगी, बायोटिक कम्युनिटी।
जैविक समुदाय, बायोटिक कम्युनिटी। यस, और बायोटिक कम्युनिटी जब तरह तरह के सजीव होंगे तो आपस में परस्पर अन्योन्य क्रिया करेंगे, एक दूसरे को प्रभावित करेंगे, इंटरेक्शन करेंगे, और उसके बाद फ़िज़िकल एनवायरनमेंट, एबायोटिक फैक्टर अगर आ जाएँगे तो फिर आपका क्या हो जाएगा वो? इकोसिस्टम। इकोसिस्टम यानी पारितंत्र। तो जैविक समुदाय के बाद पारितंत्र। फिर आप समझ सकते हो कि बड़े बड़े इकोसिस्टम से आपका क्या हो जाएगा? बायोम, जीवोम, और बायोम जीवोम के बाद आपका क्या हो जाएगा? बायोस्फीयर। बायोस्फीयर यानी जैवमंडल। तो ये बेटा देखो आप समझ सकते हो कि ये जो आपकी है ये इकोलॉजिकल हायरार्की है, और अपन को यहाँ चार चैप्टर में किसको पूरा करना है? Level of organisation, ecological hierarchy. Hierarchy यानी जो इकोलॉजिकल पदानुक्रम है। बात को समझे। अब मैं सिंपल वे में ऐसे लिखूं, केवल इकोलॉजिकल हायरार्की को लिखूं तो देखिएगा कि भाई इकोलॉजिकल हायरार्की में क्या-क्या पद हैं, तो ध्यान दीजिएगा। इसके पश्चात अगर मैं केवल इकोलॉजिकल हायरार्की लिखूं तो देखिए बेटा, और ये सारी चीजें आप समझ सकते हो जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ेगा तो मस्त तरीके से आप समझ रहे हो। इकोलॉजिकल हायरार्की यानी पारिस्थितिकी पदानुक्रम, यह पारिस्थितिकी में लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। तो देखिएगा सबसे पहले आपका क्या है, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म यानी व्यष्टि, जो बेसिक यूनिट है, आधारभूत इकाई है, सही, ecology की फंडामेंटल यूनिट है, ecology की बेसिक और फंडामेंटल यूनिट, जो एक कोश की भी हो सकता है और बहुकोश की भी हो सकता है। अगर एक कोशिका से मिलकर बना है बॉडी तो एक कोश की जो अपना स्वतंत्र अस्तित्व दर्शा सकता है, और अनेक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है तो बहुकोश की। तो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म व्यष्टि, बेसिक यूनिट, फंडामेंटल यूनिट, सही। इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के पश्चात आप जानते हैं कि फिर देखो कोई एक जाति उसमें अकेला नर या मादा व्यष्टि है, लेकिन नर और मादा फिर आप इंटरब्रीडिंग करके नई जननशील प्रोजेनी या संतान ऑफस्प्रिंग पैदा करती हैं, तो उनका एक समूह बनता है, तो वो आपके सामने क्या आता है, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन यानी क्या, समष्टि।
यस बेटा, जैसे जन्म दर मृत्यु दर इसी पे निकालेंगे, है ना। ये जो प्राकृतिक वर्ण नेचुरल सिलेक्शन है वो भी पॉपुलेशन पे ही लागू होता है। ये सारी बातें खैर अपना आगे करेंगे समष्टि। और फिर आप कहते हैं यानी किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में समान प्रकार के जीवों का समूह जो आपस में अंतर प्रजनन कर सके और समान प्रकार के संसाधनों का साझा करे, उनके लिए स्पर्धा भी करे, वो पॉपुलेशन होगी। अब कोई क्षेत्र है तो वहां एक पॉपुलेशन है नहीं, तरह तरह की पॉपुलेशन है, तो फिर वो विभिन्न प्रकार की पॉपुलेशन मिलकर क्या बनाती है? बायोटिक कम्युनिटी, जैविक समुदाय। और फिर आप समझ सकते हैं कि अजैव कारक आते ही जैव और अजैव कारक मिलकर आप क्या बनाते हैं? इकोसिस्टम, पारितंत्र, जो प्रकृति की स्वचलित स्वनियंत्रित इकाई है। फिर आप समझ सकते हैं बायोम, और फिर आप समझ सकते हैं बायोस्फीयर, जीवमंडल। सही, ये सारी बातें आपको बताएंगे। और यहाँ बायोम और बायोस्फीयर के बीच में एक इकाई और होती है लैंडस्केप, उसकी व्याख्या बताएंगे। ठीक है, तो ये आपकी इकोलॉजिकल हायरार्की है, ये इकोलॉजी में लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, है ना। जैविक समुदाय, पारितंत्र, जीवोम, लैंडस्केप और फिर बायोस्फीयर जैवमंडल, जो ग्लोबल इकोसिस्टम है। यस, अब देखो जैसे अगर अपन यहां से उधर बढ़ते हैं तो जैसे जैसे यहां से अपन बढ़ते हैं तो साइज, आकार भी बढ़ेगा और कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब जटिलता भी क्या होगी, बढ़ेगी। यस बेटा, अब इसको देखो अपन एक परफेक्ट लेवल में अपन लिखते हैं और उसी वे पे अपन फिर टॉपिक को अपन आगे बढ़ाएंगे। तो आगे देखिएगा। हाँ तो देखिए बेटा, इसमें अपन अब ज्यादा प्राथमिकता देते हैं किसको, इकोलॉजिकल हायरार्की को। तो आप ध्यान दें कि इसमें अपन बेसिक इनकी सारी परिभाषाएं अपन पढ़ते हैं। तो अपन कहेंगे कि ecology, ecological hierarchy, ecological hierarchy का मीन हो गया बेटा पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी पदानुक्रम बोल सकते हैं अपन, पारिस्थितिकी पदानुक्रम। यस, ये अपन कहें कि level of ecological organisation, level of ecological organisation मतलब पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी संगठन के स्तर, पारिस्थितिकी संगठन के स्तर। यस बेटा, तो बहुत सारे लेवल्स हैं जिनको अपन वही बात जैसे अपन वर्गीय की पदानुक्रम आप देखते हो, टैक्सोनॉमिक हायरार्की देखते हो, तो जाति स्पीसीज, फिर जीनस वंश, वैसे अरेंज करते हो ना, बेसिक से या स्मॉल से लार्जर की ओर, यानी सबसे छोटी इकाई से बड़ी इकाई की ओर। वैसे आप समझ सकते हो कि इकोलॉजिकल हायरार्की, पारिस्थितिकी पदानुक्रम और level of ecological organisation and पारिस्थितिकी संगठन के स्तर। तो देखो अभी आपने देखा बेटा कि पारिस्थितिकी संगठन के अंदर, पारिस्थितिकी संगठन के अंदर जो सबसे बेसिक लेवल पर अपन आए, सबसे बेसिक लेवल पे, सबसे आधारभूत लेवल पे, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं बेटा इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। यहां अपन बात करते हैं इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। तो आप ध्यान दें, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म यानी व्यष्टि, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म यानी बेटा क्या, हिंदी में व्यष्टि, समझ रहे हो? तो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म। अब अपन यूनिट बाय यूनिट अपन इसका बढ़ता हुआ स्तर देखते हैं। तो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म से जो नेक्स्ट यूनिट होती है, नेक्स्ट आपकी होती है, तो वो क्या होती है बेटा? पॉपुलेशन। पॉपुलेशन। तो बेटा पॉपुलेशन अपन यहां कहते हैं समष्टि। आराम से देखिए बेटा, समष्टि, क्लियर है। फिर अपन अगली यूनिट पे चलते हैं, अपन इससे बड़े लेवल पे अपन चलते हैं, लार्जर यूनिट पे अपन चलते हैं। तो पॉपुलेशन के बाद अपन बात करेंगे बेटा बायोटिक कम्युनिटी। बायोटिक कम्युनिटी यानी जैविक समुदाय, जैविक समुदाय, यस। और फिर अपन बात करते हैं बेटा बायोटिक कम्युनिटी के बाद जो अगला लेवल है, तो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म से पॉपुलेशन, पॉपुलेशन से बायोटिक कम्युनिटी, और बायोटिक कम्युनिटी के बाद अपन बात करते हैं इकोसिस्टम। इकोसिस्टम पारितंत्र, इकोसिस्टम की बात करते हैं, पारितंत्र की बात करते हैं। और इकोसिस्टम के बाद बेटा अपन बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो बीच में लैंडस्केप ले सकते हैं, लैंडस्केप, लैंडस्केप। और फिर अपन बात करते हैं किसकी, बायोम की, जीवोम। और फिर अपन बात किसकी करते हैं, बायोस्फीयर की, बायोस्फीयर जीवमंडल की। यस बेटा, तो ध्यान से सुनिए आप। सबसे पहले देखो बेटा अपन इसमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर सबसे जो बेसिक आधारभूत यूनिट है, तो आप ध्यान दें कि भाई सबसे पहले अपन किस पे आए, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म पे, व्यष्टि, एक अकेला सजीव, बात को समझ रहे हैं। तो ये इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म जो व्यष्टि है, ये पारिस्थितिक अध्ययन की आधारभूत इकाई है, सही। फिर देखो पॉपुलेशन, समष्टि, फिर देखो बायोटिक कम्युनिटी, जैविक समुदाय, फिर देखो इकोसिस्टम, पारितंत्र, फिर देखें लैंडस्केप, बायोम, बायोस्फीयर।
तो ये आपके हैं इकोलॉजिकल हायरार्की, पारिस्थितिक पदानुक्रम, लेवल ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, पारिस्थितिक संगठन के विभिन्न स्तर। यस बेटा। और देखिए यहां अपना मैं आपसे सबसे पहले बात करता हूं कि जो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म है, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म वो क्या है बेटा? यस बेटा, तो basic unit of study in ecology, यानी ये, अ, मतलब इकोलॉजिकल अध्ययन की, यहां अपन ऐसे कहें कि ये बेटा पारिस्थितिक अध्ययन की बेसिक, बेसिक वही बेसिक एंड फंडामेंटल यानी आधारभूत इकाई है, फंडामेंटल यूनिट। यस बेटा, तो आधारभूत इकाई है। तो देखो पारिस्थितिक अध्ययन की आधारभूत इकाई क्या है बेटा? व्यष्टि। और सबसे पहले तो देखो बेटा, किसी भी आवास में जो सजीव होता है वो अपने आप को वातावरण के प्रति, पर्यावरण के प्रति एडजस्ट करता है। तो कई सारी अपन बात बेटा की कार्य की क्रियाएं, कई सारी कार्य की क्रियाएं यानी वो कार्य के रूप में, व्यवहार में, वितरण में, यानी अपन बात बेटा की या फिर अनुकूलन, एडेप्टेशन दर्शाता है। तो कई सारी कार्य की क्रियाएं होती है। इस व्यष्टि के स्तर पर, एक अकेले सजीव के स्तर पर अपन आगे पढ़ेंगे फिजियोलॉजिकल ecology भी, कार्य की परिस्थिति की भी। तो देखो individual organism basic and fundamental unit है ना बेटा। उसके बाद देखो अपन बात करते हैं बेटा सेकंड जो आपका है कि ये एक अकेले इंडिविजुअल को, एक व्यष्टि को दर्शाता है। फिर आप देखो आप कहते हो पॉपुलेशन, समष्टि। तो पॉपुलेशन क्या होती है मैं आपको बता दूं कि पॉपुलेशन क्या होती है बेटा, ध्यान से सुनना कि ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, किसी भी एक निश्चित जाति के सजीवों का समूह जो एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहता है तो उसको आप क्या कहते हो? पॉपुलेशन। तो आप क्या कहोगे? किसी निश्चित, किसी निश्चित जाति के सजीवों का समूह, सजीवों का समूह, अर्थात अपन कहें बेटा समान प्रकार के, समान प्रकार के, समान प्रकार के सजीवों का समूह जो निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहता है। ये क्या हो गया भाई? पॉपुलेशन। बात को समझे। तो सबसे पहले जब अपन इसका थर्टीन चैप्टर है वो चैप्टर स्टार्ट करेंगे जीव और पर्यावरण, तो उसमें सबसे पहले बेटा अपन एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म क्या है और ये जो सराउंडिंग पर्यावरण, मौसम या पृथ्वी के ऊपर अपन अक्षांश विस्तारी क्या है और एक सजीव की कार्य की क्रियाओं पर इन पर्यावरणीय कारकों का, अजैव कारकों का, तापमान का, जल का, प्रकाश का, मृदा का, इन सब का क्या उसके ऊपर प्रभाव है। तो वो अपन इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म शुरू करके और अपन जो अजैव कारक होते हैं वातावरण के, तापमान, ये सारे अपन पढ़ेंगे। फिर अपन कहेंगे कि ये व्यष्टि अकेला इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म उन अजैव कारकों के प्रति क्या इंटरेक्शन करता है, यानी अजैव कारकों के प्रति अनुक्रिया क्या दर्शाता है, बात को समझे। और फिर अपन कहेंगे कि ये उस आवासों में रहने के लिए एडेप्टेशन, अनुकूलन क्या दर्शाता है। और फिर अपना नेक्स्ट स्टार्ट हो जाएगा कि पॉपुलेशन क्या है, तो पॉपुलेशन की डेफिनेशन क्या है, समष्टि क्या है। तो किसी निश्चित जाति के सजीवों का समूह अर्थात समान प्रकार के सजीवों का समूह जो एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, उसको आप क्या कहते हैं, पॉपुलेशन, समष्टि कहते हैं। यानी समान प्रकार के इंडिविजुअल का समूह क्या होता है, पॉपुलेशन होता है। फिर इसके बाद में अपन बेटा देखो नेक्स्ट यूनिट पे अपन जाते हैं, वो आपकी है बायोटिक कम्युनिटी, मतलब जैविक समुदाय। तो भाई जैविक समुदाय क्या है, तो बेटा आप समझ सकते हैं कि जो जैविक समुदाय है, यानी समुदाय की परिभाषा हम आपके सामने क्या देंगे, तो किसी निश्चित क्षेत्र में एक से अधिक जाति के जीवों का समूह, बात को समझ रहे हैं आप, या फिर अपन कहें कि विभिन्न जातियों की, विभिन्न जातियों की पॉपुलेशन का समूह जो किसी एक क्षेत्र में रहता है। तो अपन कहें बेटा यहां अपन कहें कि विभिन्न, विभिन्न जातियों, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज है ना बेटा, विभिन्न जातियों की पॉपुलेशन यानी समष्टियों का, पॉपुलेशन का समूह जो एक भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, तो वो क्या है बेटा, बायोटिक कम्युनिटी। यानी डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन, एक क्षेत्र की समस्त प्रकार की पॉपुलेशन, पादप, जंतु, अब जंतु के अंदर नॉन कोर्डेट, कोर्डेट, ये सारे मिलकर, यानी किसी क्षेत्र में मिलने वाली समस्त जीवों की पॉपुलेशन एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर, तुम कहीं पर भी जाओगे, कोई भी आवास देखोगे तो वहां कोई एक प्रकार की जाति होगी कि वहां पास में पौधा हो सकता है, कोई इंसेक्ट हो सकता है, कैट हो सकती है, मानव हो सकता है। तो किसी क्षेत्र में मिलने वाली समस्त पॉपुलेशन का समूह या विभिन्न जातियों की पॉपुलेशन का समूह जो एक भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, एक भौगोलिक क्षेत्र में रहता है, उसको आप क्या कहते हैं बेटा, बायोटिक कम्युनिटी, यानी उसको आप कहते हो जैविक समुदाय। यस बेटा। और वो आप जानते हो कि अन्योन्य क्रियाएं, आप जानते हो कि यह, ये जो विभिन्न पॉपुलेशंस आपस में, अ, अंतर क्रियाशीलता, अंतरक्रियाशीलता तथा अंतर्निर्भरता, अंतर्निर्भरता दर्शाती हैं, है ना बेटा। जैसे आप जानते हो ना परभक्षण जैसी प्रक्रिया होती है, परभक्षण होता है, जो विभिन्न इसमें परभक्षण होता है, परजीविता होती है, है ना, ये सहोपकारिकता होती है, तो ऐसी कई सारी इंटरेक्शन प्रदर्शित करते हैं। तो ये आपकी होगी बायोटिक कम्युनिटी। क्या होगी बेटा? Biotic community. यहाँ पर नॉर्मल छोटी छोटी डेफिनेशन ले रहे हैं, हालांकि ये सारे टॉपिक आगे एक एक अपने आप में इंडिविजुअल स्टार्ट होंगे, बात को समझ रहे हैं। इसके बाद देखिए आप नेक्स्ट पे आ जाइए, आप समझे तो सही ना। अब सुनो, ये देखो बेटा, यहाँ इंडिविजुअल, ये पॉपुलेशन और ये कम्युनिटी, यहां तक only and only, only and only biotic component चलते हैं। क्या चलते हैं? ओनली बायोटिक, केवल जैविक घटक चलते हैं। एक अकेला इंडिविजुअल, सही, फिर आ, किसी निश्चित क्षेत्र में सजीवों का समूह, लेकिन एक ही प्रकार के सजीवों का समूह, पॉपुलेशन, फिर किसी भौगोलिक क्षेत्र में तरह तरह की जो पॉपुलेशन रहती हैं तो उनका जो असेंबलेज है वो बायोटिक कम्युनिटी, जैविक समुदाय। बात को समझी। अब बेटा यहां आपकी आ जाएगी ecology, यानी इस पर्यावरण की, या अपन कहें कि प्रकृति की जो इकाई है इकोसिस्टम, कार्यात्मक इकाई है इकोसिस्टम, पारितंत्र। यानी पारितंत्र आप किसे कहते हैं? तो बेटा जी मैं आपसे कहूं कि जो पारितंत्र होता है कि एक समुदाय की समस्त पॉपुलेशन, यस बेटा, एक समुदाय की समस्त पॉपुलेशन और उन पॉपुलेशन की आपस की इंटरेक्शन, आपस की इंटरेक्शन, और फिर वो भौतिक पर्यावरण यानी वातावरण के साथ अगर इंटरेक्शन करे तो वो क्या होता है? इकोसिस्टम। यानी बेटा मैं आपको बताना चाहता हूं कि इकोसिस्टम के अंदर दोनों घटक आते हैं, बायोटिक, बायोटिक और एबायोटिक। यानी यहां दोनों घटक होते हैं, biotic plus abiotic component. Component मतलब ये अपन कहें कि जैविक तथा अजैविक घटकों से मिलकर आपका बना है क्या? ये इकोसिस्टम, पारितंत्र। बात को समझ रहे हैं? अब देखिए बेटा, यानी अपन ऐसे कहें कि ये बायोटिक कम्युनिटी के साथ में अगर एबायोटिक कंपोनेंट और जुड़ जाए, भौतिक पर्यावरण और जुड़ जाए, तो फिर वो क्या बन जाता है? इकोसिस्टम। तो परिभाषा क्या बन जाती है? किसी क्षेत्र विशेष में विभिन्न प्रकार की पॉपुलेशन, उनकी आपस की इंटरेक्शन, ये तो बायोटिक कम्युनिटी हो गई, तथा उनकी, उनके सराउंडिंग जो भौतिक पर्यावरण है उसके साथ इंटरेक्शन, तो ये क्या हो जाएगा? इकोसिस्टम। क्या हो जाएगा बेटा? इकोसिस्टम। तो बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट, जैविक और अजैविक घटक मिलकर आपका बनता है क्या? इकोसिस्टम।
यस बेटा, अब देखो उसके बाद इकोसिस्टम और बायोम के बीच में आपकी एक, एक इकाई और रहती है लैंडस्केप। क्या आ जाती है बेटा? लैंडस्केप। यस, तो लैंडस्केप क्या है मैं आपको बता दूँ कि ये प्राकृतिक सीमाओं से घिरा हुआ एक क्षेत्र होता है। अच्छा है ना, यह प्राकृतिक सीमाओं से, प्राकृतिक सीमाओं से घिरा हुआ क्षेत्र होता है। यस बेटा, तो ये प्राकृतिक सीमाओं से घिरा हुआ क्षेत्र होता है जिसमें एक से अधिक प्रकार के पारितंत्र उपस्थित होते हैं, जिसमें एक से अधिक प्रकार के पारितंत्र उपस्थित होते हैं। यस बेटा, तो प्राकृतिक सीमाओं से घिरा हुआ क्षेत्र होता है जिसमें एक से अधिक प्रकार के इकोसिस्टम मिलते हैं, वो क्या है बेटा? लैंडस्केप। ये धरती का मोजेक नुमा भाग है, मोजेक नुमा भाग। जैसे नदी जहाँ समुद्र में मिलती है तो फिर वहाँ अपन बात करें कि आसपास डेल्टा क्षेत्र होता है, वन भी लग जाते हैं, आगे जल जलीय तंत्र पारितंत्र भी होता है। तो ऐसे एक प्राकृतिक सीमाओं से घिरा हुआ मोजेक नुमा भाग, मोजेक लाइक पेचेज, भूमि के छोटे छोटे पेचेज जिसमें कई सारे इकोसिस्टम होते हैं, तो वो आपका क्या हो गया? लैंडस्केप। क्या हो गया बेटा? लैंडस्केप। तो प्राकृतिक सीमाओं से घिरा हुआ क्षेत्र जिसमें एक से अधिक प्रकार के पारितंत्र उपस्थित हो सकते हैं। जैसे मैं आपको कहूँ अंडमान निकोबार आइलैंड, अंडमान निकोबार, जिसमें आपको कहूँ बेटा कि अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है अंडमान निकोबार या आइलैंड, तो वो अपन बात बेटा कि आइलैंड है अंडमान निकोबार, तो ये हो गया लैंडस्केप। इसके बाद देखिए बेटा बायोम, तो जो विस्तृत बड़े बड़े इकोसिस्टम, मैं आपको बता दूँ कि मतलब बड़े बड़े जो इकोसिस्टम हैं वो क्या है बेटा? बायोम है। यानी एक बड़ा भौगोलिक क्षेत्र होता है जिसमें पर्यावरणीय कारक लगभग क्या होते हैं? समान, और समान प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। तो मैं जैसे कहूँगा कि लार्ज इकोसिस्टम, लार्ज इकोसिस्टम, फिर अपन आगे इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे। तो बड़े बड़े इकोसिस्टम, बड़े इकोसिस्टम, यस बेटा, यानी बेटा पृथ्वी के लार्ज बड़े बड़े, जैसे उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या टुंड्रा बायोम, तो बड़े बड़े इकोसिस्टम जहाँ अपन बात करें कि औसत जलवायु परिस्थितियाँ वर्ष भर समान रहती हैं और वहाँ पाए जाने वाली वनस्पति और जो जंतु होते हैं उनके प्रकार निश्चित होते हैं, तो इसको आप क्या कहते हो? बायोम, जीवोम कहते हो, बायोम। और फिर ecology की पारिस्थितिक पदानुक्रम की लेवल ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की जो सबसे बड़ी यूनिट है, सबसे बड़ी वो आपकी है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर यानी जैवमंडल। क्या है बेटा? जैवमंडल, बायोस्फीयर। और मैं यहाँ एक ही बात कहूँगा कि जैवमंडल क्या है? पृथ्वी का समस्त भाग, पृथ्वी का समस्त भाग, पृथ्वी का समस्त भाग जहाँ जीवन संभव है, पृथ्वी का वो सारा भाग जहाँ जीवन संभव है, उसको आप क्या कहते हो? बायोस्फीयर। यस बेटा, यानी अपन कहें कि पृथ्वी का वो समस्त भाग जहाँ जीवन संभव है, चाहे वो बेटा लिथोस्फीयर स्थलमंडल हो, चाहे वो हाइड्रोस्फीयर जलमंडल हो, चाहे वो वायुमंडल एटमॉस्फेयर हो, यानी अगर जीवन स्थल, वायु या जल के साथ इंटरेक्ट करे, वो पृथ्वी का सारा भाग जहाँ जहाँ जीवन संभव है वो बायोस्फीयर है बेटा। और आपको मैं बता दूँ कि ये सबसे बड़ा इकोसिस्टम है, सबसे बड़ा इकोसिस्टम, और इसको अपन कह देते हैं वैश्विक global ecosystem, global ecosystem. Yes बेटा, और पृथ्वी का समस्त भाग जहाँ जीवन संभव है, जहाँ जहाँ जीवन संभव है, और वो जहाँ जहाँ जीवन संभव है वो पृथ्वी का समस्त भाग, चाहे वो स्थल मंडल हो, स्थल मंडल पर जीवन हो, चाहे जलमंडल पर हो, है ना, और चाहे वायुमंडल हो, यानी जीवन चाहे स्थल मृदा के साथ, चाहे जल के साथ, चाहे वायु के साथ अगर इंटरेक्ट करे तो वो किसमें आता है? बायोस्फीयर में। किसमें आता है बेटा? बायोस्फीयर। बोलो तो बेटा देखो, मैंने आपको ये पूरे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको बिल्कुल क्रमिक रूप से आपको ये ecology की ecology की पारिस्थितिकी संगठन स्तर, अब हो सकता है कि एनसीईआरटी में एक लाइन दे रखी हो, लेकिन मैंने आपको वर्ड टू वर्ड पूरा बता दिया। अब सुनो, अब एनसीईआरटी की जो नेक्स्ट लाइन अपन पढ़ेंगे, और बेटा आप ध्यान दें कि देखो अपना जो फ़र्स्ट चैप्टर है जीव और पर्यावरण, तेरहवां चैप्टर, तो उसमें इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म इसके बारे में बातें हैं, लेकिन इससे पहले अपन जो पूरी ecology में कुछ परिभाषाएँ, कुछ चीजें काम में आएगी, जैसे छोटी छोटी परिभाषाएँ, जैसे पर्यावरण किसे कहते हैं, जैसे मौसम किसे कहते हैं, जलवायु किसे कहते हैं, और पृथ्वी का जो तुम ग्लोब देखते हो तो उसका अक्षांश विस्तार और देशांतर विस्तार आता है, है ना, जैसे भूमध्य रेखा से ध्रुव की तरफ, तो ऐसा कोई विस्तार अपन, तो ये सारी छोटी छोटी बातें की अपन चर्चा कर लेते हैं ताकि आगे पूरे चैप्टर में वो सब जगह जगह पर है तो अपने कंसेप्ट शुरू से ही क्लियर हो जाएँगे, फिर अपना चैप्टर स्टार्ट होगा। तो ये तो बेटा बिल्कुल जो बेसिक और जो इसेंशियल जरूरी आवश्यक जो डेफिनेशंस हैं उनके बारे में हम आपको बता रहे हैं। फिर अपन चैप्टर कहाँ से स्टार्ट करेंगे? वेस्टी से ही करेंगे। पहले कुछ बायोम का स्टडी करने के पश्चात अपन चैप्टर कहाँ से स्टार्ट करेंगे? वेस्टी से, यानी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म, यानी जीव और उसका पर्यावरण। यस बेटा, तो आप नेक्स्ट देखिए इस प्रकार देखिए बेटा, फिर एनसीईआरटी की लाइन कि मूल रूप से जो पारिस्थितिकी है, मूल रूप से पारिस्थितिकी, मूल रूप से पारिस्थितिकी नहीं पढ़ा ecology जीवीय संगठन के, या जो आपने लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन भी पढ़े, जीवीय संगठन के चार स्तरों से संबंधित होती है। इन सबको मैंने आपको लिया मूल रूप से पारिस्थितिकी जीवी संगठन के चार स्तरों से संबंधित होती है, और वो आपका है जीव यानी इंडिविजुअल जो जीव है, उसके बाद पॉपुलेशन समष्टि, क्लियर, तो पॉपुलेशन है, समष्टि है, उसके बाद समुदाय तथा जीवोम, समुदाय तथा जीवोम। ये जीवोम बेटा बड़े इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट करता है, तो वो इकोसिस्टम ही आ जाता है ना। तो जीव, समष्टि, समुदाय तथा जीवोम यानी बायोम। यस बेटा, अब देखो अपन बात कहें यहाँ पर कि देखो संगठन के प्रत्येक स्तर पर दो प्रकार के आपके क्वेश्चन उठते हैं, और कुछ लाइनें यहाँ ecology की एनसीईआरटी ने दे रखी है, वो मैं आपको 100% क्लियर कर देता हूँ, जो शायद क्लियर नहीं करता है कोई तो आपको 100% आएगी, मजा आएगा ecology को पढ़ने में। तो बेटा आप ध्यान दें कि प्रत्येक स्तर पर, संगठन के प्रत्येक स्तर पर दो प्रकार के प्रश्न उठते हैं, ये प्रक्रम कैसे होता है और क्यों किया जाता है। यस, तो अपन कहते हैं कि संगठन के प्रत्येक स्तर पर, संगठन के प्रत्येक स्तर पर दो प्रकार के प्रश्न उठते हैं। फ़र्स्ट बात तो ये है बेटा कि भाई ये प्रक्रम क्यों किया जाता है, इसे क्यों किया जाता है, भाई सॉरी, पहला तो ऐसे है कि ये प्रक्रम कैसे होता है, ये प्रक्रम कैसे होता है, कोई भी प्रक्रम है कि यह प्रक्रम कैसे होता है, क्लियर बेटा। और फिर दूसरा आपका है कि ये क्यों किया जाता है, क्यों प्रश्न उठता है, क्यों किया जाता है। जैसे बेटा वहां कुछ महत्वपूर्ण प्रोसेसेस आपको दे रखी है, महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चंस आपको अराइज कर रखे हैं वहां पर एनसीईआरटी के अंदर, कि जैसे सुबह सुबह बुलबुल गाना गाती है, बात को समझ रहे हो। तो पहली बात तो जो सुबह सुबह आप समझ रहे हो कि मधुर मधुर जो बुलबुल को गाते आप सुनते हैं, आप हमसे पूछ सकते हैं, किसी आप ये पूछ सकते हैं कि पहले तो ये पक्षी कैसे गाना गाता है, बात को समझ रहे हैं, यानी पूछ सकते हैं भी पक्षी कैसे गाता है, तो आपके। और दूसरा बात है कि यह पक्षी क्यों गाता है, है ना, मतलब कैसे, कैसे के प्रति तो क्या है, कैसे गाता है, इसके पीछे तो क्रिया विधि छुपी हुई है, और क्यों, क्यों किया जाता है, उसके पीछे कारण आपका छुपा हुआ भी क्यों किया जाता है। तो देखो अपन कहें कि पक्षी के अंदर आप जानते हो कि यहाँ जो ध्वनि यंत्र होता है तो उस कैसे ये प्रक्रम कैसे होता है, इसमें तो अपन ऐसे कह सकते हैं बेटा कि वैज्ञानिक अपन दृष्टिकोण से देखें तो आप समझ रहे हैं, पहले प्रश्न का उत्तर है कि वाक यंत्र और कंपनमान अस्थि का प्राचालन है, जबकि दूसरे प्रश्न का उत्तर ये दिया जा सकता है बेटा कि सुबह सुबह वो बुलबुल इसलिए गाती है कि मैटिंग के लिए, जनन के लिए अपने विपरीत लिंगी साथी को आकर्षित किया जा सके। बात को समझ रहे हैं? क्लियर? तो ये बात आपकी है कि देखो बेटा, पक्षी कैसे गाता है या पक्षी क्यों गाता है, तो कैसे प्रकार के प्रश्नों के प्रक्रम पीछे जाने की जिज्ञासा है, जबकि क्यों प्रकार के प्रश्नों में प्रक्रम का एक महत्व है, छुपा होता है। जब हम अपने चारों ओर प्रकृति को वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखेंगे तो अपने अंदर हमेशा ही इस पूरी नेचर को, इस सुंदर नेचर को देखेंगे तो हमेशा अपने जीवन के अंदर ये, अपने दिमाग के अंदर ये प्रश्न उठेंगे कि कैसे और क्यों। तो पहला प्रश्न है कि वो कैसे गाता है, क्योंकि उसके अंदर वाक्यंत्र है और एक अस्थि का मतलब ध्वनि अस्थि का प्राचालन है वो। और वो क्यों किया जाता है? क्योंकि वो लैंगिक जनन के लिए, मैटिंग के लिए अपने विपरीत साथी को क्या करता है, आकर्षित करता है, यानी प्रजनन ऋतु के दौरान पक्षी को अपने साथी से बात करने की आवश्यकता होती है। ऐसे ही देखो बेटा कि रात को खिलने वाले पुष्प सफेद क्यों होते हैं? क्योंकि आपको पता है कि जो पुष्प रात्रि को खिलते हैं वो सलभ मोथ के द्वारा परागृत होते हैं। और आप समझ सकते हो कि मोथ को चंद्रमा की रोशनी में वो सफेद रंगी उसको चमकीला दूधिया नजर आता है। इसलिए अपन बात रही कि रात्रि में खिलने वाले पुष्प क्या होते हैं बेटा, आ, मतलब सफेद होते हैं। क्लियर? क्योंकि आप जानते हो सलभ को आकर्षित करने के लिए, ताकि अपन बात रहे कि वो अपने प्रकाश परिवर्तन गुण का उपयोग करते हैं। ऐसे बेटा कि भ्रमर को या मधुमक्खी को कैसे पता चलता है कि इस पुष्प में मकरंद है? तो आप जानते हैं कि जैसे वो बैठ जाती है, मकरंद को लेती है, उसको पता लग जाता है कि मकरंद है। उसके बाद वो आप जानते हो डांस करती है, आठ आकार का डांस करती है ताकि बाकी के सदस्यों को वो आकर्षित करती है। बात को समझे? और कैक्टस में आप जानते हो कि इतने सारे कांटे क्यों होते हैं? तो इसलिए होते हैं कि वो एक मरुद्भिद अनुकूलन है, पत्तियों का रूपांतरण है कांटे, ताकि वाष्पोजन के द्वारा होने वाले जल हानि को कम किया जा सके। तो ये सारे आपको मतलब एनसीईआरटी लाइनें हैं जो आपको दे रखी, जिनमें मैंने सबके आपके सामने आंसर दे दिए हैं। यस बेटा, अब मैं आपसे कह रहा हूं कि भाई ecology के अंदर जो नॉर्मली अपन बात करेंगे पहले कुछ परिभाषाओं की, कि जैसे पर्यावरण क्या है, जलवायु क्या है, मौसम क्या है, और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि अक्षांश और उसका देशांतर विस्तार की बात करेंगे। फिर अपन बायोम जीवोम की थोड़ा अध्ययन करके जो एक आपको ग्राफ वहां बायोम का बना रखा है, तो बायोम का अध्ययन करने के बाद अपन जी व्यष्टि से इस चैप्टर को अपन आगे बढ़ाएंगे। यस बेटा, तो आप नेक्स्ट देखिए। तो देखो बेटा, यहाँ सबसे पहले अपन देखते हैं एनवायरमेंट, पर्यावरण, एनवायरमेंट।
पर्यावरण, ये सारी शब्दावली जो आपने छोटी क्लासों में पढ़ ली होगी, लेकिन फिर भी ये आगे पूरी ecology में सहायक होंगी, इसलिए मैं ये यहीं पे क्लियर कर देता हूँ। तो देखो बेटा, एनवायरमेंट पर्यावरण यानी किसी भी सजीव के चारों तरफ उपस्थित कुल परिस्थितियों का योग, किसी भी सजीव के चारों तरफ उपस्थित, अपन कहें बेटा किसी भी सजीव के चारों तरफ, सॉरी चारों तरफ उपस्थित कुल परिस्थितियों का योग, यानी बेटा सारी कंडीशंस जो एक सजीव के चारों तरफ उपस्थित होती है, चाहे वो जल में रहे, चाहे वो स्थल पर है या फिर वायु में है, तो वो सारी कंडीशंस जो सजीव के चारों तरफ उपस्थित रहती है, भाई एक सजीव जिस जहाँ रहता है वहाँ अन्य जीव, हो सकता है उसका परभक्षी हो, उसका स्पर्धी हो, है ना, और वात पर्यावरण के अजैव कारक भी उस पर प्रभाव डालते हैं। तो अपन एक बात कह दी कि किसी भी सजीव, किसी भी सजीव के चारों तरफ सराउंडिंग उपस्थित कुल परिस्थितियों का योग, कुल परिस्थितियों का योग ही क्या है? पर्यावरण है। क्या है बेटा? पर्यावरण। यस बेटा, ये अपन और इसको अपन कहें कि यह, यह सभी, सभी जैविक यानी बायोटिक, यह सभी जैविक व अजैविक घटकों का योग है। अपन कहें बेटा the sum total, sum total of all biotic और एबायोटिक, यस फैक्टर यानी घटकों का योग है। तो यह सभी जैविक और अजैविक घटकों या अपना घटकों, पदार्थों, ऐसे कहें अपन पदार्थों तथा परिस्थितियों, परिस्थितियों का योग है जो किसी सजीव पर बलपूर्वक प्रभाव डालती हैं, बलपूर्वक प्रभाव डालती हैं। यस बेटा, तो ये आपका क्या हो गया? एनवायरमेंट। क्या हो गया? एनवायरमेंट, यानी जो अपने सराउंडिंग जो कुछ भी है, आपके चारों तरफ जो कुछ भी है। आप अगर किसी जंगल में चले जाएँ तो वहाँ आपको ह्यूमिडिटी महसूस हो रही है, आर्द्रता, हाई टेम्परेचर है, वो तो ही है, साथ में कोई, अ, जहरीला जीव सांप आपको काट सकता है, कोई आप जानते हो कि मांसाहारी कार्निवोरस कोई टाइगर या आप पर अटैक कर सकता है। तो वो जो ऑल कंडीशंस हैं, किसी भी सजीव के चारों तरफ उपस्थित कुल परिस्थितियों का योग, हाँ है ना बेटा, क्या है पर्यावरण? या अपन ने कहा कि sum total of all biotic और abiotic factor, substance and condition. Yes बेटा, that surround जो अपन को चारों तरफ से घेरती है, एंड पोटेंशियली और बलपूर्वक इन्फ्लुएंस अपने पर प्रभाव डालती हैं, that is environment. क्या हो गया बेटा? एनवायरमेंट। यस। और अब अपन बात करें बेटा कि इस पर्यावरण के जो विभिन्न घटक हैं वो आपस में अंतर संबंधित भी, इंटरलिंक्ड भी हैं, और वो आपस में अन्योन्य क्रिया भी प्रदर्शित करते हैं। यस, तो खैर नॉर्मल था, लेकिन आपकी सारी बात समझ में आई। अब देखो बेटा अपन बात करते हैं कि आप रोजाना एक शब्द सुनते हो कि ये क्या होता है, वेदर। वेदर क्या है? यस, मौसम क्या है? रोजाना टीवी के ऊपर मौसम की रिपोर्ट भी देखते हो, तो वेदर यानी मौसम क्या है, इसके बारे में अपन चीज पढ़ेंगे, मौसम। यस, तो बेटा क्या है वेदर, मौसम क्या है? क्लियर? तो अपन एक लाइन तो पहले ऐसे लिखेंगे कि जो वेदर है, मौसम है, वो क्या है कि वायुमंडलीय परिस्थितियों में अचानक होने वाला बदलाव। वायुमंडलीय परिस्थितियों में, वायुमंडलीय परिस्थितियों में अचानक होने वाला बदलाव, अचानक होने वाला बदलाव। जैसे दिन भर खूब धूप गिरे, खूब गर्मी हो जाए और अचानक फिर रेन हो, बरसात और शाम को ठंडी हवा चल जाए, तो एक पूरे दिन में ही एक ही स्थान का दो बार या तीन बार चेंज हो सकता है ये, है ना। तो वायुमंडलीय परिस्थितियों में अचानक होने वाला बदलाव क्या कहलाता है? वेदर, मौसम। यस बेटा, यानी अपन कहें कि यह, यह वायुमंडल के मौसम, यह वायुमंडल का या वायुमंडल के अल्प अवधि, अल्प अवधि, अल्प अवधि गुण है। यस बेटा, यानी short term properties, properties of atmosphere, atmosphere. Clear बेटा? वायुमंडल के अल्प अवधि गुण हैं, जैसे कि आपको मैं बताऊं, जैसे कि उष्मा होती है ना, हीट, ठंडापन होता है ना, कोल्ड, हीट है, कोल्ड है, रेन है, है ना, आदि। सही बेटा? तो अपन कहें कि हीट है, कोल्ड है, या अपन कहें क्लाउड है, या फिर रेन अपन ने बता दिया आदि। क्लियर बेटा? अम, जो कि एक विशिष्ट स्थान व या निश्चित स्थान व समय के लिए, समय के लिए। तो ये क्या हो गया बेटा? वेदर, मौसम। अब इनको ज्यादा आपको वो नहीं करना है, लेकिन एक बार इसे दिमाग से गुजार लेना है। अब सुनो, ये जो मौसम है ना, ये टाइम टू टाइम एक ही स्थान पर समय के अकॉर्डिंग वेरी कर सकता है। ये अपन बात रही एक ही समय में स्थान अलग-अलग स्थान पे ये वेरी कर सकता है। बात को समझ रहे हो आप? तो ये आप समझ रहे हो कि भाई, अ, मतलब ये place to place at the same time और also at the same place at different time, यानी बेटा एक ही समय में यह स्थान से स्थान, यानी अलग-अलग स्थानों पर, स्थान से स्थान पर वेरी करता है, मतलब बदलता है। क्लियर बेटा? और अपन कहें एक ही समय में स्थान से स्थान, मतलब अलग-अलग स्थानों पर क्या होता है, बदलता है। यस बेटा। और एक ही स्थान पर, एक ही स्थान पर अलग-अलग समय में अलग-अलग होता है, अलग-अलग समय में अलग-अलग होता है। मतलब समझो आप, जहाँ आप रह रहे हो तो आप समझते हो कि एक स्थान है उसमें तो समय के अनुसार बदलेगा, सुबह क्या और शाम को क्या। और एक ही समय में हो सकता है जहाँ आप रह रहे हो वहाँ बहुत ज्यादा गर्मी हो और दूसरे स्थान पे रेन हो रही हो, बरसात हो रही हो, वहाँ ठंड हो जाए ज्यादा। बात को समझ रहे हैं? तो ये अपन बात बेटा कि आपका क्या होता है, वेदर होता है, मौसम होता है। तो मौसम की, अ, रोजाना रिपोर्ट दी जाती है और ये डेली का डेली आपको रिपोर्ट मिलती है, जिसको अपन क्या कहते हैं, वेदर, मौसम कहते हैं। इसके बाद एक शब्द आता है बेटा, क्लाइमेट, जलवायु क्या होती है। तो देखो अपन पढ़ते हैं कि इस अपन एक वर्ड और लेते हैं क्लाइमेट, जो इंपॉर्टेंट है। क्लाइमेट क्या है? यस बेटा, जलवायु। और वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके कई शब्द आपके सामने आगे चैप्टर में आएँगे। यस बेटा, तो ध्यान दें, क्लाइमेट क्या है, जलवायु। सॉरी, क्लाइमेट, जलवायु। तो ध्यान से देखिए बेटा कि एक निश्चित, एक निश्चित स्थान या निश्चित भौगोलिक क्षेत्र की, एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में जो आप जानते हो कि वायुमंडलीय परिस्थिति है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन है, वायुमंडलीय परिस्थितियों का औसत, औसत क्या कहलाएगा? जलवायु। अब ऐसे नहीं है जैसे अपने यहाँ पर दो महीने बरसात हो जाती है और बाकी समय अपन बात करें कि ज्यादातर गर्मी रहती है, कुछ समय सर्दी रहती है, तो अपन अपनी जलवायु को आर्द्र नहीं कह सकते हैं। अपनी जो यहाँ राजस्थानी जलवायु उष्ण जलवायु और शुष्क है, उष्ण और शुष्क, समझ रहे हो ना। तो अपन पूरे साल भर का एवरेज लेंगे एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में वायुमंडलीय परिस्थितियों का औसत, जो एटमॉस्फेरिक कंडीशंस हैं या वेदर कंडीशन, जो मौसम की परिस्थितियाँ हैं, उसका अपन बात बेटा क्या औसत अपन लेंगे तो वो आपका क्या होता है? जलवायु। यस बेटा, तो मतलब एक बड़े क्षेत्र की, बड़े क्षेत्र की वायुमंडलीय परिस्थितियों का औसत ही क्या कहलाता है? या एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र की वायुमंडलीय परिस्थितियों का औसत जलवायु कहलाता है, जलवायु कहलाता है। जैसे तुम कहते हो ना उत्तरी भारत की जलवायु है, दक्षिणी भारत की जलवायु आर्द्र है, गर्म और आर्द्र है, है ना। अपने यहाँ पर राजस्थान के अगर अपने यहाँ बात करें तो शुष्क है और मतलब गर्म है, है ना। तो वो अपन एक पूरा एवरेज लेते हैं, तो वो अपन बात बढ़ा कि क्या होता है? क्लाइमेट होता है। क्या होता है? क्लाइमेट। अब अपन एक बात कह दें बेटा, जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ मतलब टेम्परेचर और रेनफॉल, ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है। तापमान व वर्षा, सॉरी तापमान व वर्षा, टेम्परेचर एंड रेनफॉल, तापमान और वर्षा दो सबसे महत्वपूर्ण कारक हैं, दो सबसे महत्वपूर्ण कारक हैं, कारक हैं जो किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करते हैं, जो किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करते हैं। बात को समझे बेटा? यानी temperature and rainfall are the most important factor that determine the climate of a particular area. किसी निश्चित क्षेत्र की, भौगोलिक क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने में जो सबसे महत्वपूर्ण कारक हैं वो दो कारक हैं, टेम्परेचर एंड रेनफॉल। ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, कई बार नीट एग्जाम में क्वेश्चन आ गया है। यस बेटा, अब देखिए बेटा, ये तीन टर्मिनोलॉजी आपको मैंने बताई, पर्यावरण क्या है, मौसम क्या है, क्लाइमेट क्या है। अब अपन बात करेंगे कि तुम्हें पता है पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूर्णन करती है, आपको पता होना चाहिए, वो तो खैर आप समझते हैं। यस बेटा, तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूर्णन करती है, पहली बात तो। दूसरी बात यह कि अपने अक्ष के ऊपर झुकाव भी करती है, सूर्य के चारों ओर घूर्णन और अपने अक्ष का झुकाव, तापमान की तीव्रता में, तापमान की तीव्रता में और जो अवधि है और वार्षिक तापमान की तीव्रता और अवधि में वार्षिक परिवर्तन का कारण बनती है। और इसके फलस्वरूप आपका जो ऋतु बनती है ना, ग्रीष्म ऋतु, बसंत ऋतु, शरद ऋतु, तो कई सारी सीजन्स बनती है, हाँ है ना। और सीजन बनती है, अब जहां पर मान लो कोई सी सीजन ज्यादा, वर्षा ऋतु ज्यादा है और ग्रीष्म ज्यादा है तो वहां ग्रीष्म जलवायु है, और जहां शरद ऋतु वहां शरद जलवायु है, तो वहां तरह तरह की वो सारी बातें आपकी होती है। और उसी के अकॉर्डिंग अपन बात करें कि बड़े बड़े भौगोलिक क्षेत्र बनते हैं, बायोम भी बनते हैं, अपन बताएंगे। तो उससे पहले अपन बात करें कि आपको जो अपन ग्लोब की बात होती है, यानी पृथ्वी की बात होती है, जो एक बहुत महत्वपूर्ण बात कि जैसे अपन बात करें कि ग्लोब की बात होती है, पृथ्वी की बात होती है, तो उसकी महत्वपूर्ण जानकारी देंगे कि भूमध्य रेखा है और यहाँ पोल्स हैं, तो पूरी अपन एक महत्वपूर्ण जानकारी से अपन जो नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये तो थोड़ा सा बेसिक था। तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपको वो जो अक्षांशीय विस्तार जो ग्लोब के ऊपर पूरा एक एक यूनिट का विस्तार था कि वो पूरी ecology में काम में आएगा, तो वो विस्तार बताएंगे। और पहले आपको थोड़ा सा शॉर्ट एक बायोम के बारे में बता देंगे और फिर अपना चैप्टर स्टार्ट होगा जीव और पर्यावरण से। अब देखो, और फिर मैंने लास्ट लाइन आपको बताई जो बहुत इंपॉर्टेंट थी कि तापमान, टेम्परेचर और रेनफॉल दो महत्वपूर्ण कारक हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्टर हैं जो किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करते हैं। यस बेटा, अब देखो आप समझ सकते हो कि पृथ्वी पर अलग अलग जलवायु कटिबंध हैं और आप अच्छे से जानते हो कि अगर अपन एक पृथ्वी को दीर्घवृत्ताकार माने, ग्लोब माने, तो दो चीज आपकी आती है बेटा। अभी आपको बताएंगे कि एक तो भूमध्य रेखा से दूरी, यानी भूमध्य रेखा जीरो डिग्री अक्षांश है, तो अक्षांश के आधार पे जलवायु कटिबंध, और जैसा अक्षांश के आधार पर जलवायु कटिबंध होते हैं वैसे आप समझ सकते हो कि समुद्र तल से ऊंचाई। तो यहाँ दो चीज लेंगे, लैटिट्यूड अक्षांश और एल्टीट्यूड देशांतर। लेकिन पहले अपन बात करें कि लैटिट्यूड के साथ साथ वही सारी बातें अपन करेंगे। तो देखो अब अपन पढ़ते हैं जलवायु कटिबंध। तो अपन एक बात कहते हैं कि जो बेटा अक्षांशों के साथ साथ माध्य तापमान में बदलाव के आधार पर जो जलवायु कटिबंध होते हैं, तो यहां पर लिखेंगे कि अक्षांशों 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 के साथ साथ माध्य तापमान, है ना बेटा, अक्षांशों के साथ साथ माध्य तापमान में बदलाव के आधार पर, माध्य तापमान में बदलाव के आधार पर निम्न जलवायु क्षेत्र होते हैं, निम्न जलवायुवीय क्षेत्र होते हैं, है ना बेटा। या, अ, मुख्य जलवायु क्षेत्र इस प्रकार हैं, मुख्य जलवायु क्षेत्र इस प्रकार हैं। या फिर अपन लिखें बेटा कि on the basis of variation in temperature along with latitude, clear. तो अपन कहें बेटा on the basis of, on the basis of, basis of variation, variation in mean temperature, जो माध्य तापमान है, मीन टेम्परेचर, यस बेटा, mean temperature along with, along with latitude यानी अक्षांश, लैटिट्यूड, यस बेटा। फोर क्लाइमेटिक जोन, चार, सामान्यतः चार climatic zone, four climatic zone, climatic zone have been recognised, four climatic zone have been recognised. ये आप समझ सकते हो कि वही बात कि अक्षांशों के साथ साथ माध्य तापमान में बदलाव के आधार पर निम्न जलवायु क्षेत्र हैं जो इस प्रकार हैं, या फिर on the basis of variation in temperature कि तापमान का बदलाव लेकिन किसके साथ साथ, अक्षांशों के साथ साथ, यस। तो आपको चार क्लाइमेटिक जोन जलवायु क्षेत्र पहचाने गए हैं, यस बेटा। तो देखो वो जो जलवायु क्षेत्र हैं वो इस प्रकार हैं, मैं आपको बता देता हूं। तो ध्यान दे बेटा, सबसे पहले देखो अपन यहां पर इससे लें, जैसे ध्यान दो, फर्स्ट ऑफ ऑल यहां अपन सीरियल नंबर ले लें, सीरियल नंबर ये लो जी। उसके बाद अपन जोन, जोन का नाम क्या है, क्षेत्र, तो जोन का क्या नाम है, क्षेत्र क्या है, क्लियर बेटा। और फिर अपन बात करें कि वो जोन किस अक्षांश प्रास में यानी लैटिट्यूड रेंज में आएगा, लैटिट्यूड रेंज यानी बेटा अक्षांश प्रास, अक्षांश प्रास, यस। और फिर अपन कहें कि मीन एवरेज टेम्परेचर या मीन टेम्परेचर जो माध्य तापमान है, औसत तापमान है, यस बेटा। और फिर अपन वहां कंडीशन दें कि भाई विंटर सीजन की वहां क्या कंडीशन है, विंटर सीजन मतलब शरद ऋतु, यस बेटा, शरद ऋतु, ये लो जी। अब बेटा जी आप ध्यान दो, सबसे पहले जैसे अपन बात करें कि फर्स्ट जो आपका जोन आता है, अ, यहाँ पर फर्स्ट जोन वहां पर जो होता है वो आपका होता है बेटा ट्रॉपिकल जोन, ट्रॉपिकल जोन होता है, ट्रॉपिकल जोन उष्ण कटिबंध क्षेत्र होता है, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, ट्रॉपिकल जोन। और ट्रॉपिकल जोन का जो अक्षांश विस्तार है, यानी भूमध्य रेखा के जस्ट पास, यानी ज़ीरो डिग्री से ट्वेंटी डिग्री, तो इसका लैटिट्यूड है zero degree to twenty degree, ये ज़ीरो डिग्री से ट्वेंटी डिग्री। और यहाँ का जो मीन टेम्परेचर बेटा ट्वेंटी फोर डिग्री से अधिक ही है, ट्वेंटी फोर डिग्री से ज्यादा ही है। बात को समझ रहे हैं? यानी बेटा अपन बात करें कि ट्वेंटी फोर डिग्री से ज्यादा ही है। और विंटर सीजन यहाँ नील, मतलब यहाँ शरद ऋतु नहीं आती है, शरद ऋतु नहीं आती है। तो आप समझें कि नील मतलब नहीं आती है, क्लियर। और बेटा आप समझ सकते हो कि ये बिल्कुल भूमध्य रेखा के जस्ट पास है, तो इसके अंदर सबसे ज्यादा जो आते हैं वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट आते हैं, उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन, ये ज्यादा आते हैं, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन। यस, ये बात हो गई। अब देखो अपन बात कि सेकंड की बात यहां करें तो ये आपका होता है sub tropical, sub tropical, sub tropical zone. तो बेटा देखो कि जो सब ट्रॉपिकल जोन होता है यानी उपोषण, उपोषण उष्ण कटिबंध, तो ये भी उष्ण कटिबंध का एक पार्ट होता है, लेकिन थोड़ा सा सब ट्रॉपिकल। यस, यानी यहां ये 20 डिग्री अक्षांश, 20 डिग्री से 40 डिग्री अक्षांश तक आपका होता है। क्लियर बेटा? और आप समझ रहे हैं कि यहां जो तापमान है टेम्परेचर, वो अपन बात करें कि 17 से लेकर 24 तक ये वेरी करता है। और ये अपन बात करें कि यहां माइल्ड विंटर, मतलब हल्की सी विंटर आपकी आती है, माइल्ड विंटर में हल्की सी विंटर सीजन आ सकती है। जो उष्ण कटिबंध पर्णपाती वन होते हैं वो ज्यादा आते हैं यहाँ पर, उष्ण कटिबंध पर्णपाती वन, बात के समझे? तो ये पर्णपाती वन यहाँ ज्यादा आते हैं। क्लियर है बेटा? इसके बाद में देखो जो थर्ड क्लाइमेटिक जोन है वो आपका है टेम्परेट जोन, टेम्परेट जोन है, टेम्परेट जोन। टेम्परेट जोन की बात करूं बेटा मैं तो देखो शीतोष्ण क्षेत्र, शीतोष्ण क्षेत्र, और आपको मैं बता दूं शीतोष्ण क्षेत्र 40 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांश। और यहाँ जो अपन बात करें कि तापमान जो होता है वो अपन बात करें कि 7 से लेकर 17 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच होता है। और मैं यहाँ बता दूं आपको कि ये जो टेम्परेट जोन होता है तो टेम्परेट जोन के अंदर विंटर होता है, बात को आप समझ रहे हैं, और विंटर सीजन अच्छे से होता है। और आप जानते हो कि इस टेम्परेट की ऊपरी सीमा जहां शंकुधारी वन आते हैं तो विंटर सीजन अच्छे से है। और जो ऊपरी सीमा है इसकी मैं बताऊंगा तो वहां आप समझ रहे हो कि ओकेजनली, कभी-कभी, ओकेजनली मतलब अवसर, कभी-कभी ओकेजनली स्नोफॉल हो सकता है, बर्फबारी भी हो सकती है। बात को समझ रहे हैं? तो ये आपका हो गया टेम्परेट जोन। और फिर जैसे फोर्थ जोन है तो ये आपके होते हैं आर्कटिक, आर्कटिक और अंटार्कटिक, अंटार्कटिक। तो ये आप जानते हो कि 60 डिग्री से 80 डिग्री अक्षांश के बीच, और यहाँ टेम्परेचर की मैं आपके सामने बात करूं तो बेटा बिलो 7 डिग्री या 5 डिग्री से कम हो सकता है कि माइनस में भी चला जाए टेम्परेचर। तो यहाँ आप जानते हो बेटा कि दीर्घ, दीर्घ, अ, शरद ऋतु, दीर्घ शरद ऋतु का मतलब हो गया prolonged, prolonged winter, prolonged winter हो गया, और बहुत ही ज्यादा बर्फबारी है ना, अपन कहें कि एबुडेंट, एबुडेंट स्नोफॉल, बहुत ज्यादा बर्फबारी यहाँ हो सकती है। जैसे अपन बात बेटा कि जो टुंड्रा क्षेत्र होते हैं, बात को समझ रहे हैं, तो ऐसे आपके क्लाइमेटिक जोन है। तो बेटा देखो ये आपके क्लाइमेटिक जोन है। अब मैं इसको थोड़ा सा आपके सामने और क्लियर करूं। पहले जैसे बेटा मैं भूमध्य रेखा से आपको मैं बताऊं कि भूमध्य रेखा से अगर अपन, अ, ध्रुवों की ओर जाएं तो कैसे कैसे आपके जोन होते हैं, और फिर मैं उसको थोड़ा और आपके सामने क्लियर करूंगा। यस बेटा, तो ध्यान से सुने। देखो यहां अगर अपन मैं बात करूं कि यदि आप भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाते हैं, इन अक्षांश विस्तार को बताते हैं। फिर मैं ग्लोब, ग्लोब पर आपको पूरी भूमध्य रेखा और अन्य रेखाएं जो है उनको भी मैं प्रदर्शित करूंगा। तो ध्यान से सुनना, आपने ग्लोब देखा होगा तो ये अगर अपन भूमध्य रेखा से, तो बेटा देखो यहां मैं मानूं कि बिल्कुल बीचों बीच ये भूमध्य रेखा है जो जीरो डिग्री, यहां बता दूं मैं आपको कि ये बेटा बीचों बीच देखो ये आपकी भूमध्य रेखा है, equator, zero degree latitude, zero degree अक्षांश, और ये जीरो डिग्री लैटिट्यूड जो है, जीरो डिग्री अक्षांश है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, किसको प्रदर्शित करता है, इक्वेटर को, भूमध्य रेखा को प्रदर्शित करता है। यस बेटा, अब देखो बेटा कि ये भूमध्य रेखा को प्रदर्शित करता है। और अब इसमें जैसे अपन मैं आपको सारे रेंज बताऊं कि ये सबसे निम्नतम अक्षांश है, निम्नतम सबसे लोवेस्ट, निम्नतम अक्षांश है, अ, लोवेस्ट जीरो डिग्री अक्षांश। अब देखें जीरो डिग्री से, जीरो डिग्री से ट्वेंटी डिग्री, जीरो डिग्री से यहां अपन कहें कि ट्वेंटी डिग्री, अब ये नॉर्थ है तो आप समझ रहे हैं कि ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ, फिर ट्वेंटी डिग्री से फोर्टी डिग्री, तो ये देखिए फोर्टी डिग्री नॉर्थ, फिर फोर्टी डिग्री से सिक्सटी डिग्री, ये देखिए सिक्सटी डिग्री नॉर्थ, और आप जानते हो सिक्सटी से एटी, और इधर आपका आ जाएगा नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल जिसको आप कहते हो आर्कटिक। यस बेटा, और ऐसे अपन बात करें कि यहां से, अ, वही जीरो से ट्वेंटी डिग्री साउथ, ये साउथ हो गया, फिर फोर्टी डिग्री साउथ, ये फोर्टी डिग्री साउथ हो गया, फिर सिक्सटी डिग्री साउथ, ये सिक्सटी डिग्री साउथ हो गया, या इसमें अपन ले लें कि एटी डिग्री जो भी है, एटी डिग्री जो भी इसके आगे का पार्ट है सिक्सटी से एटी। तो बेटा देखिए, चाहे आप इस भूमध्य रेखा से, चाहे आप उत्तरी ध्रुव की ओर चले जाएं, तो आपका ये ट्रॉपिकल है, ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल जोन है स्पेशली यहाँ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, उष्ण कटिबंध, है ना। अब अपन कहें यहाँ सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल उपोषण, और यहाँ अपन बात उठा कि टेम्परेट शीतोष्ण, टेम्परेट शीतोष्ण, और उसके बाद आप जानते हैं कि आर्कटिक जो भी है। ऐसे ही इधर अपन आ जाएं, वो वापस से वही क्या, ट्रॉपिकल, क्या बेटा, ट्रॉपिकल जोन, यस बेटा। उसके बाद देखो टेम्परेट शीतोष्ण, यस बेटा। और उसके बाद आप जानते हो कि ये ट्रॉपिकल हो गया, टेम्परेट, सॉरी ट्रॉपिकल के बाद सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, और फिर उसके बाद क्या, टेम्परेट शीतोष्ण, यस बेटा। और ये आपका अंटार्कटिक, अंटार्कटिक, ये बात को समझ रहे हैं। तो ये अपन बात उठा कि जो इक्वेटर लाइन है, भूमध्य रेखा है, तो भूमध्य रेखा से ये पोल्स की ओर अपन ये आपको जो जलवायु क्षेत्र बताए गए हैं, यस बेटा। अब देखिए अपन इनको थोड़ा सा नेक्स्ट और भी क्लियर करेंगे, बिल्कुल अपन सारी लाइंस को बताएंगे और कौन सा क्षेत्र किस एरिया में आता है और किस टाइप की वहां वेजिटेशन है, यानी वनस्पति का स्तर विन्यास क्या है, तो उसके बारे में अपन नेक्स्ट देखते हैं, अध्ययन करते हैं।